है एक ऐसा प्रोसेस जिसके थुरू हम ऑ्टिमंस एक्वरटी को सिलेक्ट कर दी उसीको तो नाम है सेकरेटी एनलिसस उसी को तेडाम हैं सेकेरेटी एनलिसस तो दोस्ते मिए एक एक वर्ड सम्झाऊंगा एक वर्ड करेंगे बहले आज की ग्लास में हम एक फैसे बनना है तो इस इन्वेस्टमेंट का, Harry Markoviss, William Sharpe, हम सारी बाते करेंगे, लेकिन अराम अराम से, धीरे-धीरे, अब यहां लिखेंगे, Meaning of, meaning of portfolio management, meaning of portfolio management, बैटे मैंने तीन अक्डार लिखेंगे, पहले लिखा मैने security, फिर लिखा मैने security analysis, पिर समझा रह anterior हो पोलघ फोलियो मनेजमिय बैसे पेर फोलियो क्या होता है बता सकते हैं आप म Warum यह संदरेंदर मोदी जी के पॉर्टफोलियो के बनने सीमि पॉट फोलियो इप फ़लियो को मतलब है ग५्लोप अलग अलग से keurई इस इसको बोलते हैं पोड्फोलियो तो portfolio management में हम क्या करने वाली हैं आप पहले लिख ले एफेक्टिव इफेक्टिव एफेक्टिव एफिशेंट इफेक्टिव एफेक्टिव एफेक्टिव एफेजेंट एक्सिमाईजेशन थो वर्ट्व गरोंगा मैक्सिमाईजेशन और रिटर्न एंड रिस्क बेटें दो अक्षर प्रेम के हैं यहां पर मैंने दो अक्षर यूज की हैं इफेक्टिव एफेशेंट मैक्सिमाईजेशन ऑफ रिटर्न विद गिवन रिस्क मैंने वहां पर तोड़ा सा ठीक नहीं लिखा कोई बाद नहीं अब फ्लोचाट है भी इसको एक्स्पेंट करेंगे इफेक्टिव एफेशेंट मैक्सिमाईजेशन अब रिटर्न एंड मिनिमाईजेशन अब रिस्क मेरे पास जगा नहीं थी अब यह कैसे कर सकते हैं इसके लिए पेटे आपको मेरे तीन कोश्टन का अंसर देना पड़े उसी से नीचे आ रहा है तो यकीन वानिये आपका ये चैप्टर हुआ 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 और आप अमीर बने ही बने अभी मैंने कोई कोश्टन नहीं कराया बिटे अभी तो लॉजिक समझ रहे हैं ये चैप्टर बना क्यों इस चैप्टर की बीचे से धांत क्या है हम किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे ह हम स्टैटिसिक्स के मदद लेंगे हम फ्लो चार्ट के मदद लेंगे तो मैं यहां पर लिख ठाहती कोश्टन है वट इस टू बी सबसे पहली बाद हमें पता होना चाहिए हमें क्या खरीदना है वर्डस तूबी परचेस्ट क्या कि एकुटि शेर खरीदें का खरीदे बाइंटू परचेस्ट मेंटे मिंटे मेंट फस्वित अकilt हे और कंब hote 150 वेच अगर है तो शकीन मानिये वह तो वैसे हमीर बन जकता है कब खरीदे क्योंकि कई पर मार्केट यह तो साघर के पानी जैसी है मार्केट दोस्तों आपको मैं आज इकनामिक टाइम्स की बातें भी बताऊँ को भले आज की लेक्चर में दो अगली लेक्चर में Wenz when to purchase and when to sell, कभ खरीदे dio तब बेच दे क्या खरीदें तौतीजी बात हाउ तू कालपुलेट हो तू कयलपुलेट हॉ तू कैलपुलेट हाउ तू कैलपुलेट return slash risk बस बेटे बस मेरे बच्चे बस मेरे लाल अगर यह तीन कोश्टन्स का आंसर आपने दे दिया तो आप समझ दीजेगा कि आप अराम से यह पूरा चप्टर कर सकते हैं और इन तीन कोश्टन्स का आंसर देने के लिए मेरे बेटे हम चार स्टेप्स फॉलो करेंगे वी विल फॉलो फॉर स्टेप्स बस बेटे चार स्टेप्स फॉलो किये नहीं आपके तीन कोश्टन का अंसर आया नहीं और आपने इस चप्टर को किया नहीं और जैसे यह चप्टर होगा आप लाइफ में अमीर बन जाएंगे और हमारा अबजेक्टिव मीट हो जाएगा अभी हां लिखेंगे हम अबजेक्टिव कुछ देर के बार लिखेंगे या भी नहीं लिख रहें यहां लिख देजिए अबजेक्टिव ओफ security analysis and portfolio management बस पेटे अबजेक्टिव ओफ security analysis and portfolio management इसको देखेंगे अब आप यह बताईए कि मैं आपसे पहला step भी पूछूँगा मैं आपसे पूछूँगा मैं यहां पर लिखूँगा पहला आपको पता हो जीए step number one types of securities securities कितने तरह की होती हैं मैं तो आपसे कहना चाहरा हूँ securities are of two types दो तना के securities होती हैं दोस्तों इस दुनिया में एक ऐसी जिसको हम कह सकते हैं fixed income fixed income bearing fixed income bearing securities ऐसी securities जिसमें हमें fixed income मिलती है जैसे debentures की उपर fixed interest मिलता है जैसे bank की FD के ऊपर fixed interest मिलता है बिल्कुल वही जो आप समझ रहे हैं और दूसरी होती है पेटे दूसरी होती है दूसरी होती है non fixed non fixed non fixed non fixed income पेटे जगा नहीं थी तोड़ा सा बढ़ा हो गया कोई बात नहीं non fixed income bearing securities मैंने का जी पहली बार step 1 में पता होने चाहिए कि कौन से securities खरीद नहीं है मैंने का जी दो तरह के securities है एक fixed income bearing securities मेरे पास जगह नहीं है ना वहाँ पर आप लिखे example bonds debentures FD कुछ mutual fund की schemes ऐसी है जहां पर fixed income मिलती है और non fixed income variable income bearing securities जिसका सबसे प्रमुक example है equity shares equity shares तो पहली चीज़ मैं आपको step number one में यह बताई और step number two में यह बताना जाता हूँ types of security markets types of security markets security markets कोन सी होती है तो बेटे वैसे अलग-अलग प्रकार की होती है लेकिन अभी ज्यादा deep में नहीं करेंगे मैं खाली दो चीज़े बताना जा रहा हूं एक बेटे primary market और एक बेटे secondary market एक primary market प्राइमरी प्राइमरी लिख लें Bombay Stock Exchange and National Stock Exchange Bombay Stock Exchange and National Stock Exchange अराम से पेटे कोई जल्दी निया एक कोश्टन कम कर लेंगे पहली क्लास है पेटे logic समझ रहा पेटे foundation बनानी है पेटे आप टेंशन बिल्कुल मत दो मेरे होते मैं मैं जो concept बता हुआ मैं आपको जो questions करा हुआ यकिन बानिया बस वहीं आएंगे वहीं आएंगे वहीं आएंगे आप ध्यान से बस concept को clear करिए तो मैंने कहा पहली चीज मैंने बता दी अब मैं step number two की तरफ बढ़ूँगा और step number two question number two का answer करेगा when to purchase and when to sell उसके लिए मैं आपको सामने step number two यहां लिखूँगा और step number two में मैं आपसे यह गहूँगा कि आप मुझे एक चीज बताईए कि अगर एक लड़के की और एक लड़के का विवा होता है जैसे आपके घर में आपके भाई भैंगा हो रहा होता हुआ होगा आपका भी होगा बेटे ठंड रखो अभी ठंड रखो पहले सियस्त तो बन जाओ बेटे फैले सी एस बन जाओ मैं खैदा हूँ आप दिना से लड़की है मान लेते हैं कि य有一 स fixing लड़की के माता पिता लड़की के माता पिता सबसे पहले क्या करेंगे लड़के का एनलिसिस करेंगे एनलिसिस ही तो करेंगे तो मैंने का इसका नाम पढ़ गया लड़का एनलिसिस अब कैसे लड़का एनलिसिस करा जाता है आप बताइए उसके उसके स्टार्स को देखा जाएगा लड़की के स्टार्स से कंपेर किया ज जाएगा और उसके पूर्वज कौन थे ये भी तो देखा जाएगा कि पूर्वज कौन थे उसके खांदान में पूर्वज कौन थे उनको देखेंगे माता पिता को देखेंगे माता पिता क्या है कैसे हैं कितने पड़े लिखेंगे उनका घर कैसा है कहां रहते हैं उनका रहन सहन कैसा है ये सारी बाते हम देखेंगे और लास्ट में लड़की के माता पिता उस लड़के के बारे में देखेंगे कि वो लड़का कैसा है, दिखने में कैसा है, हाइट कैसी है, पड़ा लिखा कितना है, नोकरी कहां करता है, कितने कमा लेता है, बेटे इस सारी बातें इंपोर्टन हो दियें, क्योंकि उन्होंने लड़की का दान देना है, कहते हैं, इस दुनिया में सबसे बड़ा दान, कन् लड़की को दान में देना है तो दान देने से पहले ये तो चेक कर लें कि जिस प्यार से उन्होंने अपनी बेटी को बड़ा किया है क्या वहाँ पर खुश भी रह पाएगी या नहीं तो इस एनलेसिस को हम कहते हैं फंडामेंटल एनलेसिस ये जो लड़का एनलेसिस है इसको कहते हैं फंडामेंटल एनलेसिस अगर आप ध्यान से देखें तो इस फंडामेंटल एनलेसिस में तीन तरह के एनलेसिस किया आपने द्यान जो देखिए, एक एनलिसिस क्या, एकोनोमिक एनलिसिस, एक क्या, इंडस्ट्री एनलिसिस, और एक क्या, कंपनी एनलिसिस, कंपनी एनलिसिस, Economic Analysis का मतलब जो स्टार्स टैली करवाए, पंडित से, खांदान को देखा, पूरवोचु को देखा, माता-पिता को देखा, उसको हम कहते हैं Industry Analysis, लड़के को देखा, उसके रहन सेन को देखा, उसकी जॉप को देखा, उसके पैसे कवाने की पापो को देखा, उसके माइंड को पड़ा इसको बोलते हैं, पीटे, Company Analysis, इसी तरह से, आप बताइए, अगर आप आज के बाद माल लेते हैं, आप यसी बड़ी कंपनी के, मॉर्गन स्टैलने के CFO हैं, और आप लंडन में पोस्टिड हैं, और आपको, आपको, कुछ मिलियन रुपीस, इंवेस्ट करने हैं, अब आपके पास चॉइस है, यादो आप इंवेस्ट, यादो आप इंवेस्ट, इंडिया में कर सकते हैं, और याप पाकिस्तान में कर सकते हैं, अराम से बेटे, अराम से, आप मेरे वो अराम से आंसर देना, यादो इंडिया में कर सकते हैं, और याप पाकिस्तान में कर सक काली दो ही चॉइसे हैं अभी चाइना रशिया चॉइस नहीं है माल लेते हैं सोचिये और मुझे बताइए कि आप इंडिया में इंवेस्ट करना चाहेंगे या पाकिस्तार सोचिये एक मिनट मैं दे रहाँ मैं अगर आपके जगे होता या मैं अगर इस CFO की जगे होता जो मौना स्टैलने के 50th floor में लेंडर में बैठा है तो नो डाउट मेरी डिजीजन तो एकदम होती इंडिया इसलिए कि मैं इंडिया से बिलांग करता हूं क्योंकि इंडिया के अग्दर अगर आप डेमोग्राफिक टेक्टर देखें जो आजकल मोदी जी हर कंट्री में जाकर बोल रहे हैं डेमोग्राफिक फेक्टर्स मतलब आप इंडिया की जीडीपी देखें आप इंडिया की नाशनल इंकम देखें आप इंडिया की पर कैपिटर इंकम देखें आप इंडिया में एजुकेशन का लेवल देखें आप इंडिया में इंफलेशन देखें तो आपको इसके competitively पाकिस्तान जैसे दोनों देश एकी साथ आजाद हुए दोस्टे कुछ मिनिटों वाक थी कुछ मिनट पहलेномya पाकिसान हुआ और कुछ मिनट के बाद हिंदुस्तान हुआ अगर आप दोनों देशों को लेकर primary sector को लेकर agriculture को लेकर targeted sector को लिएकर secondary में दोस्तों ज्यादा growth है तो इसका मतलब आप कहीं न कहीं लंडन में बैठे हुए एकनौिक एंडेस कर रहे हैं एकानुमी को पढ रहे हैं कि वह economy कैसी है देब Tribal आज मोधी जी कहते हैं कि मेरी यहां मैं यंग लोग बहुत हैं जिस country में ज्यादा यंग लोग होते हैं यकीन मानिये वो country grow करती है यकीन मानिये वाग इसी तरह से आप पहले आपने चूज कर लिया अब इंडिया में अगर आप आज से देखना शुरू करें तो हमारे यहां पर Bombay Stock Exchange को रिप्रेजेंट करने के लिए एक सेंसेक्स है सेंसेक्स है और निफ्टी एक अलग से बेंचमार्क है National Stock Exchange को रिप्रेजेंट करने के लिए तो आप बताएए आप कौन से सेक्टर में इन्वेस्ट करेंगे मैं आगर आपको चॉइस दूँ आई टी इंफर्मेशन टेकनोलोजी यह सेक्टर एक है FMCG Fast Moving Capital goods एक यह सेक्टर माले देए हैं एक माले देए सेसे सब्सक्रा में 13 . है अगलिंगे सेक्टरों का यह में निकालते हैं? मैं आपसे यह कह रहा हूं। जैसे IT का सेक्टर है FMCG है फार्मार्स्टिकल है अब आप पताये इन में से कॉन सा चेक्टर आप लेंगे मैं 1 मिनट दे रहा हूं आप मैंसे कुछ स्टूरेंट जरूर यह सोच रहे होंगे कि IT सेक्टर ज्यादा अच्छा है IT सेक्टर क्यों अच्छा है वो उनकी मन की बात हो सकती है उनको लगता है कि इस सेक्टर में ग्रोथ ज्यादा होगी इस सेक्टर में आगे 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 आपको future अच्छा दिखता है इस सेक्टर में आपको competitors कम दिखते हैं ऐसे अचानल बहुत सारी बाते हो सकते हैं आप में से कुछ बच्चे ये भी सोच सकते हैं कि pharmaceutical सेक्टर ज्यादा अच्छा है अच्छा है क्यों दवाइवाईया बनाते हैं आपको ऐसा लग सकते कि आने वाले दिन्वे में लोग ज़्यादा गड़ी देंगे लोग ज़्यादा बिमार होँगे लो इसका future रहुत अच्छा है डिमांड जादा होगी कुछ भी आपके मन में जो बात हैं बिलकुल ठीक है लेकिन आप मॉर्गन स्टेल ने के CFO हैं आप इसमें से चूज तो करेंगे ना सेक्टर ये जो सेक्टर आप चूज कर रहे हैं टेक्नोलोजी को ध्यान में रख कर टेक्नोलोजी को ध्यान में रख कर फ्यूचर दिमांड को ध्यान में रख कर government attitude को धहान में रखकर government attitude को धिसान में रखकर इन सभी को हम बोलते हैं carry analysis क्या बोलते हैं industry analysis तो यह मैंने लिखा Industry analysis पीड़े इस सबसे फेले हो गाए economic analysis उसके बाद हो गाए industry analysis ओर पीड़े इसके बाद मैं आप से कहुँ चलिया आपने IT Sector चुल लिया और मैं आपसे कहता हूँ जी IT Sector में कौन सा आप सिलेक्ट करना जाएंगे IT Sector में कौन सी कंपनी जैसे मैं कहता हूँ जी इसमें Infosys भी है इसमें Wipro भी है इसमें इसमें TCS भी है, अब आप बदाएए, इन्फो से सेलेक्ट करेंगे, विप्रो करेंगे यार TCS करेंगे, आप मैंसे कुछ बच्चे जो मुझे लग रहा है, वो कहरें जी TCS करेंगे, और मैं पूछू जी TCS क्यों हो, आप नहींगे जी, इसमें प्रमोटर्स को देख रहे हैं इनका past track record देख रहे हैं, इनकी financial positions देख रहे हैं, EPS देख रहे हैं, ऐसे बहुत सारे factors आप देख रहे हैं, तो दोस्तों ये जो कर रहे हैं, इसको बोलते हैं, company analysis, बेटे CFA USA के अंदर, हर एक analysis अलग से एक subject है, industry analysis अलग है, इंडस्ट्री analysis अलग है, economic analysis अलग है, company analysis अलग है, तो मैं आप से ये कहना जा रहा हूँ कि तीन analysis हम करेंगे और उसके बाद select करेंगे कि हमें कौन सा काम करना चाहिए, या कहां पर investment करनी चाहिए, तो step number two में, मैं यहां पर लिखूँगा, funda, funda, fundamental, mental analysis, आप सब लिखे, step number two, fundamental analysis है, step number two, fundamental analysis है, और fundamental analysis में हम सबसे पहला analysis कर रहे हैं, जो हुना चाहिए, उसको बोल दे है, economy analysis, अराम जबेटे, सब बच्चे रिखेंगे, fundamental में पहला analysis जो है, उसका नाम है economic analysis, और economy analysis में, जैसे मैंने बताया, GDP, population, national income, economic growth, ऐसे बहुत सारे factors लिखेंगे, मेरे पास बहाँ जगा नहीं है, मैंने तीन-चर फेक्टर लिख दी है, अराम से बेटे, fundamental analysis करेंगे, कि वो fundamentally strong है या नहीं, बेटे, fundamental का मतलब क्या हुआ, आपके एक movie देगी हो, मैं वैसे clipping दिहा हुआ, बेटे, movie एक आई दी, शोले, नालू में आपको, एक movie आई दी, शोले, और इस movie में, इस movie में, बेटे, एक था, अमिताब बच्चन, एक था, अमिताब बच्चन, एक था, धर्मेंदर, ठीक है, एक सेकंड बेटे, मैं, आपने, शोले की movie देखी होगी, और शोले की movie में, एक अमिताब बच्चन था, आपको वालू में, एक धर्मेंदर था, धर्मेंदर, और दोस्तो, एक हेमा मालनी थी हेम वाली और इस मूवी में क्या बताये गया जो मैं कहने जा रहा हूं इस मूवी में धर्मेंदर को धन्यों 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 को干ानली जाता है से बेखिस किती दो मरी शादी करा सब्सक्राइब तो हीमा मालनी से यह मुवी शायद आपने देखी होगी और आपको यह सीम भी आप आ रहा होगा लेकिन मैं आपको कुछ और बताना जाना हुआ अमिता बच्चन जब यह धावएंदर टेंकी इूपर चडआ होता है तो मेदा बच्चन पेड़ के नीचे मोसी के साथ उतकृ मोसी इतना हट्टा कट्टा तो है इतना हट्टा कट्टा तो है क्यों नहीं शादी कर देदी मोसी तू तू इसके साथ इतना हट्टा कट्टा तो है क्यों नहीं शादी कर देदी इसके साथ मोसी कभी-कभी अगर शराब भी-भी लेता है मोसी तो फिर क्या हो गया अमिताब बच्चन मोसी को यह कहना चाहता है कि धर्वेंदर फंडामेंटली तो बहुत ही स्ट्रॉंग है मैं फिल रिपीर करता हूं अमिताब बच्चन यह कहना चाहता है कि धर्वेंदर फंडामेंटली तो बहुत स्ट्रॉंग है लेकिन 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 टेक्निकली टेक्निकली वीग है इसका बतलब by economic times पड़ते हो actually आप नहीं पड़ते पड़ते नहीं मुझा आपको तो यह भी नहीं बता है कि आप अगर ध्यान से एक नॉक टाइस पड़ें तो उसमें उसमें पे नंबर बाला में 12 में फालेंशियल इंटेलिजेंस मार्किट की बाते होती है और कई बर ऐसा लिखा जाता है इसे लिखा जाता है तो दोस्तों मैं एक बात यही कहना चाहा हूं आप सभी को कि आप कभी भी कोई भी सेक्यूरिटी खरीदेंगे आज या आज के बाद आपको पहले उसका सेक्यूरिटी एनलिसिस करना चाहिए और सेक्यूरिटी एनलिसिस के दो पार्ट्स है एक पार्ट का नाम है फंडा मेंटल फंडा मेंटल एनलिसिस और दूसरे पार्ट का नाम है टेकनिकल एनलिसिस मैं रिपीट करना हूं एक पार्ट का नाम है फंडा मेंटल एनलिसिस फंडा मेंटल एनलिसिस में तीन पार्ट एक इकोनॉमी दूसरा इंडस्ट्री तीसरा कंपनी और पेटे एक होता है टेकनिकल एनलेसिस ये दोनों एनलेसिस करने के बाद ही हम जड़ा सा चेक करते हैं कि ये सेक्यरिटी बेस्ट है या नहीं तो बैटे वो चित्र कंसेप नमबर पांच में जो रहे गया था पहले उसक कर दिया है फिर हम आगए थे इंडस्ट्री एनलेसिस और आपने आई टी सेक्टर को चुना था जहां तक मुझे याद है बेटे इंडस्ट्री एनलेसिस में हम बहुत सारी बाते देखेंगे अपितर चित्र चित्र बना रहे हैं तो दो-तिन बाते लिखते हैं दिमांड एं supply, competitors, उस industry में competitors कैसे है, future prospects, future prospects, उस industry के future prospects कैसे है, बिटे ये सारी बात ही, आप सारी बात ही देखेंगे, और तीसरा analysis लिखियेगा, फंडमेंटल में, company analysis, company analysis, बेटे तीन analysis किये जाते हैं, फंडमेंटल में, company में क्या क्या देखा जाता है, बेटे directors का, promoters का track record, financial position, EPS, मुझे मालूम है कि आप में से कुछ बच्चों को दिखने रहा, लेकिन घवराने की बात नहीं है, मैं कहाँ जी, step number two is fundamental analysis, और fundamental analysis में तीन analysis है, economic, industry, and company, economy, industry, and company, step number two, fundamental analysis है, अब हम आते है, step number two के बाद, step number three, बेटे मैं अलग page में लिखूँगा, लेकिन आपको step number three, अलग arrow के नीचे लिखना है, मैं अलग page में लिखूँगा, मेरे बेटे, आपने यहीं पर लिखना है, क्योंकि आपके पास जगा होगी, क्योंकि मुझे बड़ा बड़ा लिखना पड़ता है, यह जगा नहीं है, जैसे आपने चार एरोज बनाये थे, तो बेटे, पहले दो एरोज में लिख दिया, यहां पर मैं लिख रहा हूँ, technical analysis, टेकनिकल एनलिसस, बेटे, यहां पर टेकनिकल एनलिसस लिख रहा हूँ, टेकनिकल का मतलब है, कि आप इसमें क्या देखते हैं कि आजकल यह security किस तरह किया है, तो इसमें graph हम बढ़ाएंगे, टूल्स का प्रयोग करेंगे, हम चार्ट्स प्रिपेर करेंगे, हम बड़ी सारी बातें ऐसी टेक्निकली देखेंगे, और इसमें हम बुल फेस की बातें करेंगे, बियर फेस की बातें करेंगे, हम डाउ जोंस थियोरी भी बात करेंगे, बहुत सारी बातें हैं जो टेक्निकल होती क्या है मैंने कहा security का मतलब यह होता है security analysis यह होती है portfolio management यह होती है यह तीन questions होते हैं और यह चार steps होते हैं इन चारों steps से हम पता लगा लेंगे कि हमें यहां पर invest करना चाहिए या नहीं करना चाहिए या कब खरीदना चाहिए कब बेचना चाहिए तो बेटे लास्ट step number three complete हो गया आपने अगर लिख लिया हो तो बेटे आगे चले step number four step number three के बाद बेटे step number four में आजाए step number three अगर कर लिया हो तो step number four आजाए step number four में risk and return step number four में risk and return की calculations हम करेंगे बेटे risk calculate कैसे करते हैं return कैसे calculate किया जाता है इन सभी बातों को discuss करने वाले हैं तो यहां पर लिख लिख लीजे return how many types of return are there what is the meaning of return बेटे risk को calculate करेंगे जैसे आपको पता है मैंने एक example दिया था गए एक लड़की के माता-पिता लड़के के माता-पिता से बात करते हैं खानान की बाते करते हैं जन्तिती की बाते करते हैं मा लेते लड़के ने लड़की को पसंद कर लिया और एक दिन विवा का मुकर्रर भी हो गया और विवा हो भी गया हर चीज बराती आए खाना खाके चले भी गए अब बेटे आपको मालू है कि सुभे चार बजे अगले दिन सुभे चार बजे कन्या की डोली को विदाई होती है तारों की छाओ में अब बेटे हमने इंवेस्टमेंट कर दी सेक्यूरिटी खरीद ली एनलाइज कर दिया सब पढ़िया था बेटे जब इंवेस्टमेंट कर दी डोली जाने के बाद रिटर्न औ लड़का लड़की प्यार महब्बस से रह रहे हैं लड़ाईयां कर रहे हैं यह की पुजिशन तो नहीं आ गई यह महब्बस से रहते हैं यह नहीं रहते हैं एक दूतरे की बात मानते हैं नहीं मानते हैं तो बेटे हम क्यालकुलेट करेंगे रिटर्न कितना है हम क्यालकु बेटे विलियम शार्प about a Venus बेटे में कुछ लाइन हों का प्रयोक करूंगा जैसे wij जैसे जैसे कैपितल मार्केट लाइन जैसे सेक्यूर सेक्यूरुटी मार्केट लाइन तो इन सब्सक्राइब को मैं discuss बस आपके सामने घ्बने वाला हूं। और मैं चाहता हूं कि आप चारो स्टेपस एक बार लिख लें चारो स्टेपस लें दोस्तों बस आधिन अरिंआपकी लाइफ में सबस्क्णिकित फूरा हो जाए गारेал हम यहां पर लिखें अब जेक्टिव ऑफ सेकुरेटी एनलेसेंस एंड पॉर्टफोलियो मालेश्मन्ट आ नि मुझे एक बात बताईये जब मुझे पता है कि कितने अन्य करीद कन रहें रहते है इनले c